पुर्तगाल जाने के दौरान लापता हुए गांव कैलरम के sahil का अब तक कोई सुराग नहीं मिला, जिस नाते ग्रामीणों का रोष अब बढ़ता जा रहा है। दरअसल 9 जून के बाद से sahil का परिवार से कोई संपर्क नहीं हो पाया। अब स्थानीय प्रशासन की कार्यशैली से लोग नाखुश हैं, जिसकी वजह से आज लगभग ढाई महीने का समय बीत जाने के बाद गांव कैलरम में पंचायत हुई और लापता हुए sahil को लेकर लोगों ने परिवार को सांत्वना दी। ग्रामीणों का कहना था कि प्रशासन उचित कार्रवाई की बजाय दोषियों को बचाने में लगा है। ढाई महीने का समय बीत जाने के बाद भी sahil के बारे में कोई सुराग नहीं लगा। परिवार को यकीन है कि sahil libia देश के अंदर किसी शहर में मौजूद है। आज गांव कैलरम के दादा खेड़ा चबूतरे पर ग्रामीणों ने स्थानीय प्रशासन के खिलाफ गुस्सा भी जाहिर किया और भविष्य में कड़ा फैसला लेने की बात कही।
मेरा नाम अजमेर सिंह, एक्स सरपंच कैलरम।
किस बाबत पंचायत चल रही है?
तो ये जो sahil के बारे में काफ़ी दिनों से, अभी एक सप्ताह से लगातार कभी कैलरम में कभी तीतरम में, छोटा गांव में मीटिंग वगैरह चल रही है, पंचायतें चल रही हैं। सरकार और प्रशासन के खिलाफ बहुत गांव वालों में बहुत ज़बरदस्त रोष है। हमारे उस बच्चे के लिए प्रशासन की तरफ से कोई कार्रवाई नहीं हो रही। हमें तो बिल्कुल ऐसा हो रहा है कि दोषियान के साथ प्रशासन भी मिला हुआ है। हमें बार-बार झूठा आश्वासन दिया जा रहा है, कल को अरेस्ट करेंगे, परसों को करेंगे, ऐसे झूठे लभावने मतलब ये वो देते हैं। फिर भी मतलब करीब तीन महीनों, करीब तीन महीने हो गए हैं, हम नीचे से लेकर ऊपर तक मतलब प्रशासन और सरकार को, चाहे उसमें सीएम है, चाहे वो गृह मंत्री है और हर एक पार्टी, कोई भी राजनीतिक है, गांव वाले बार-बार मिले हैं, लेकिन आश्वासन झूठा मिला है। ना कोई हमें, हम डीआईजी साहब से, आईजी साहब से, एसपी साहब से भी कई बार मिल चुके हैं, लेकिन हमारा अभी तक कुछ नहीं हुआ। हम मीटिंगों का दौर जारी है। हम कोई भी दोनों गांव मिलकर मतलब एकता का सूत्र देकर हम कोई भी ठोस कदम उठा सकते हैं।